हाय गाइस, तो यहाँ पे YouTube ने एक बहुत ही बड़ा फीचर लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है handle. तो handle के बारे में आपको छोटी से लेकर बड़ी जानकारी सब आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है और साथ ही मैं आपके संग जो है एक गुड न्यूज़ भी शेयर करूँगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आखिर YouTube handle है क्या। देखो, YouTube handle जो है वो आपके चैनल के लिए एक Unique आईडी होने वाली है, जिसे आप यूज़र नेम बोल सकते हो या फिर आप इसे Custom Url भी बोल सकते हो, क्योंकि आने वाले टाइम में YouTube जो है वो Custom Url को पूरी तरीके से हटा देगा और उसकी जगह आपको ये handle का फीचर दे देगा। तो Custom Url जो है उसको Replace किया जा रहा है handle से। अब ये जो handle होगा ना वो आपके Custom Url की ही तरह होगा, जैसे आप Custom Url बनाते थे सेम उसी तरीके से आपका handle ही बनेगा, लेकिन जो handle के बेनिफिट होंगे वो Custom URL के मुकाबले में आपको काफ़ी ढेर सारे देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे जो हम Custom URL बनाते थे वो ऐसा होता था youtube dot com slash उसके बाद आपके चैनल का नाम, जैसे मेरे चैनल का नाम है TECHNO LINE, तो यहाँ पे youtube dot com slash techno line मैं लिख सकता था या फिर मैं TECHNO LINE के आगे जो है कुछ अल्फ़ाबेट वगैरह लगा सकता था। तो सेम उसी तरीके से जो आपका handle होगा उसे भी आप इसी तरीके से बनाओगे youtube dot com slash, लेकिन इसके बाद जो है आपका एट द रेट लग जाएगा। एट द रेट लगने के बाद ही आपका जो चैनल का नाम होगा वो यहाँ पे लिखा जाएगा। और इस handle को आप जो है आपके चैनल के नाम से भी बना सकते हो और अगर आप चाहो तो चैनल के नाम से ना बना के आप किसी दूसरे नाम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। Custom URL में ऐसा नहीं होता था। Custom URL में आपके जो चैनल का नाम होता था उसी नाम के आगे जो है कुछ आपको अल्फ़ाबेट लगा के आपका Custom URL बनाना पड़ता था। बट यहाँ जो handle होगा उसमें अगर आप चाहो तो आपके चैनल का नाम ना चुन के आप जो है किसी दूसरे नाम से भी आपका handle बना सकते हो। अब handle बनने से फ़ायदा ये होगा कि एक तो आपका जो चैनल है वो ऑफिशियली एकदम कन्फर्म हो जाएगा YouTube के ऊपर कि भाई ये जो चैनल है वो ओरिजिनल है, और जो दूसरे लोग जो है जो आपके चैनल के नाम से दूसरे चैनल बना के फ्रॉड करते हैं तो इस फ्रॉड से भी आपको जो है YouTube पे बचने में काफ़ी हेल्प होने वाली है। अब ये जो handle है ना उसे आप जो है shorts में, कम्युनिटी पोस्ट में, इसके अलावा किसी को मेंशन करने के लिए, टैग करने के लिए, चैनल को सर्च में लाने के लिए और कमेंट सेक्शन में कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में अगर आप जो है एट द रेट लगा के जिस भी पर्सन को आपको रिप्लाई करना है, अगर आप उसका handle लिखते हो तो वो जो मैसेज होगा वो उसको ज़्यादा हाईलाइट होगा, जिसकी वजह से जो handle है वो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल यहाँ पे हो जाएगा। अब ये जो handle है उसके लिए जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो है ज़ीरो सब्सक्राइबर। तो अगर आपके चैनल के ऊपर ज़ीरो सब्सक्राइबर भी होंगे तो भी आपको जो है ये handle का फीचर मिलेगा ही मिलेगा। तो YouTube के ऊपर जितने भी चैनल हैं उन सभी को जो है उनका Unique Handle जो है मिलना ही मिलना है, चाहे उनके कितने भी सब्सक्राइबर हों। इसके बाद अगर आपके चैनल के ऊपर पहले से कोई Custom URL आपने बना रखा है तो वो जो है ऑटोमेटिकली आपके handle में चेंज हो जाएगा। लेकिन अगर आप नहीं चाहते कि आपका जो Custom URL है वही आपका handle में चेंज हो, तो ऐसे में आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब भी जो है आपको ये handle का फीचर मिलेगा ना, तो उससे पहले आपके जो है स्टूडियो के अंदर आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगी और साथ में जो है आपको एक मेल भी मिल जाएगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि हम जो है आपके Custom URL को आपके handle में चेंज कर रहे हैं। अगर आप चाहोगे उस समय तो आप जो है आपके Custom URL को handle में ऑटोमेटिकली चेंज होने से पहले आप जो भी अपना handle बनाना चाहो वो handle आप जो है बना सकते हो।
इसके अलावा अगर आपका चैनल नया है और आप फर्स्ट टाइम handle बनाने जा रहे हो तो इसके लिए पहले आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगी। नोटिफिकेशन मिलने के बाद आपको youtube dot com slash handle पर जाना होगा और यहाँ से आपको अपना handle बनाना होगा। handle बनाते समय आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। पहली चीज़, आपको YouTube के कम्युनिटी गाइडलाइन को ध्यान रखना है। दूसरी चीज़, आप जो है तीन से लेकर तीस लेटर तक ही अपने handle को बना सकते हो। इसके अंदर आप जो है ए से लेकर जेड तक के अल्फ़ाबेट का यूज़ कर सकते हो या फिर ज़ीरो से लेकर नाइन तक के जो न्यूमेरिक लेटर होते हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे कुछ जो है स्पेशल करेक्टर होंगे, उनका भी आप जो है इस्तेमाल अपने handle में कर पाओगे। इसके बाद आप अपने handle को किसी भी नाम से बना सकते हो। ज़रूरी नहीं आपके जो चैनल का नाम है आप उसी नाम से handle को बनाओ। अगर आपका मन है कि किसी दूसरे नाम से handle को बनाने का, तो आप उस नाम से handle को बना सकते हैं। अब बात करते हैं ये जो handle का फीचर है ये कब लॉन्च होगा। तो तेरह अक्टूबर के बाद YouTube जो है इस handle के फीचर को रोल आउट करना चालू कर देगा। सबसे पहले ये जो फीचर है वो गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल चैनल है उनको मिलेंगे। उसके बाद जो हायर एजुकेशनल या फिर इंस्टीट्यूट होते हैं या फिर जो बिजनेस होते हैं या फिर बड़े-बड़े ब्रांड होते हैं उनको ये मिलेगा। इसके अलावा जो म्यूज़िक कंपनी वगैरह जो होती है बड़ी-बड़ी उनको ये मिलना स्टार्ट होगा। तो जितनी भी हायर कंपनियां या ब्रांड या गवर्नमेंट के सेक्टर होते हैं सबसे पहले जो है उनको ये handle का फीचर मिलेगा। उसके बाद जो है ये बाकी जो यूट्यूबर्स हैं उनको ये धीरे-धीरे रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद जो है ये सभी को मिल जाएगा। गाइस, अब यहाँ पे handle को लेकर कुछ पॉपुलर क्वेश्चन है जिनके बारे में आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहला क्वेश्चन तो ये है कि Custom Url और handle में फ़र्क क्या है। देखो, जो Custom Url हुआ करता था ना, वो हमारे व्यूअर को हमारे चैनल पे लाने में हेल्प करता था और साथ ही अगर हम किसी अननोन पर्सन को या किसी ग्रुप में अपने चैनल का लिंक शेयर करते थे तो वहाँ पे वो हमारे चैनल की ब्रांडिंग करता था। लेकिन यहाँ पे जो handle होगा वो मल्टीपल काम करेगा। वो हमारे व्यूअर को हमारे चैनल तक लाएगा, साथ में हमारे चैनल की ब्रांडिंग करेगा, हमारे चैनल को सर्च में भी लाएगा, YouTube पर हमें मेंशन कराने या टैग कराने में हेल्प करेगा। इसके अलावा हमारे चैनल का एक अलग Unique user name होगा जिसकी वजह से हमें ढूंढना बहुत ही आसान होगा, जिसकी वजह से हमारे जो व्यूअर हैं उनके संग जो फ्रॉड है वो बहुत ही कम होगा या फिर बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा भी जो हमारा ये handle होगा वो हमें बहुत तरीके से हेल्प करने वाला है। तो आने वाले टाइम में जैसे जैसे ये रोल आउट होगा उस तरीके से जो इसका यूजेस है वो और भी ज़्यादा बढ़ता जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है कि जो हमारा Custom Url है उससे अगर हम किसी दूसरे नाम से handle में चेंज कर देते हैं तो क्या हमारा जो वेरिफिकेशन है वो हट जाएगा या फिर जो मोनेटाइजेशन का फीचर है या फिर चैनल के दूसरे फीचर है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर आप जो है अपने चैनल के Custom Url को किसी दूसरे नाम के handle में भी चेंज कर देते हो तो भी आपके ना तो वेरिफिकेशन में कोई फ़र्क पड़ने वाला है, ना ही आपके मोनेटाइजेशन में कोई फ़र्क पड़ेगा और ना ही चैनल के किसी दूसरे फीचर में फ़र्क पड़ने वाला है। यहाँ पे जो आपका वेरिफिकेशन बैडेज होता है वो आपका तभी जाता है जब आप अपने चैनल का नाम चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपका चैनल का नाम चेंज नहीं हो रहा है, यहाँ पे सिंपली आप जो है अपना handle का नाम ही चेंज कर रहे हो, तो यहाँ पे इससे कोई भी इफेक्ट आपके चैनल पे नहीं पड़ने वाला। तीसरा क्वेश्चन है कि हम अपने चैनल के handle का यूज़ कैसे करेंगे। देखिए, यहाँ पे जो भी आपके चैनल का handle होगा, जैसे कि आपने अपने चैनल के नाम से handle बनाया है या फिर किसी दूसरे नाम से handle बनाया है, तो जो भी आपका handle होगा उसके आगे आपको एट द रेट लगाना होगा। एट द रेट लगाने के बाद आपका चैनल का नाम या फिर जो भी आपने handle बनाया है वो लिख के आप जो है इसका इस्तेमाल कहीं पे भी कर सकते हैं। इनफैक्ट जो है अगर आप चाहो तो अभी भी आप जो है अपने चैनल के handle का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप जो है youtube पे youtube dot com slash और जो भी आपका Custom Url है उसके आगे आप अपना एट द रेट लगा के Custom Url लगा के सर्च करोगे तो यहाँ पे आपका चैनल भी इस तरीके से खुल जाएगा। तो अभी से भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। चौथा क्वेश्चन है कि जो एट द रेट handle का यूज़ है उसका यूज़ अगर कहीं पे भी होता है तो क्या उसके लिए हमें नोटिफिकेशन मिलेगा या फिर नोटिफिकेशन मिलेगा तो कहाँ मिलेगा। देखिए जो आपका एट द रेट handle है उसका यूज़ अगर मेंशन करने में, टैगिंग करने में या फिर इसके अलावा कहीं पे भी ऐसी जगह पे होता है जहाँ पे नोटिफिकेशन भेजना ज़रूरी है, तो ऐसे में ये जो नोटिफिकेशन है वो आपको नोटिफिकेशन फीड में ही देखने को मिलेंगे और वहीं से आप पता कर सकते हो कि आपका जो एट द रेट है वो कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल हुआ है। पांचवा क्वेश्चन है कि क्या हम अपने handle में अपने चैनल के अलावा किसी दूसरे नाम का इस्तेमाल कर सकते हैं? तो यहाँ पे आंसर है हाँ, आप जो है किसी भी नाम का इस्तेमाल जो है आप अपने handle में कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है कि हमारा जो Custom Url है उस नाम से अलग हटके हम जो है अपने handle को बना लेते हैं, लेकिन बाद में वो handle हमें पसंद नहीं आता है और हम चाहते हैं कि वापस से हमारा जो Custom Url था उसी नाम से वापस से हम अपना handle बना ले, तो क्या यह पॉसिबल है? तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप जो है अपना एक बार Custom Url को छोड़ देते हैं तो उस Custom Url को छोड़ देने के बाद वो जो नाम होता है वो चौदह दिन तक जो है YouTube रिजर्व करके रखता है। अगर आपने जो है किसी दूसरे नाम से जो है अपना handle बना लिया है, वो पसंद नहीं आ रहा है, तो चौदह दिन के अंदर अगर आप वापस से चाहो तो उसी सेम नाम से जो आपका Custom Url में था उसी सेम नाम से आप जो है अपना handle बना सकते हो, लेकिन चौदह दिन बाद जो है ऐसा करने की आपको पॉसिबिलिटी नहीं मिलने वाली है। तो गाइस ये कुछ क्वेश्चन थे जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे और I hope कि आपके पास भी बहुत ढेर सारे क्वेश्चन होंगे। तो जो क्वेश्चन है वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं जल्दी जो है एक बहुत ही डिटेल वीडियो जो है क्यू एन ए के लेकर लेकर आऊँगा इसके ऊपर, क्योंकि आने वाले टाइम में जैसे जैसे ये रोल आउट होता जाएगा वैसे वैसे जो है यहाँ पे क्वेश्चन भी बढ़ते जाएंगे। तो I hope guys कि आपको ये अपडेट पसंद आई होगी। अगर अपडेट पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना।